हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। चलिए आज हम बनाते हैं आंवले का मुरब्बा। इसे बनाना बहुत ही आसान है, काफ़ी सिंपल है इसकी रेसिपी। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो चलिए सबसे पहले लेते हैं आंवले और इसको किसी कांटे या फोक की मदद से इसमें छेद कर लेते हैं। सारे आंवलों में हम ऐसे ही छेद कर लेंगे। यहाँ पर मैंने लिए हैं 200 ग्राम आंवले। आप जितनी भी मात्रा में आंवले का मुरब्बा बनाना चाहें उतनी मात्रा में आंवले ले सकते हैं। इसे हम साल भर के लिए स्टोर करके रखते हैं, इसलिए आंवले की मात्रा थोड़ी ज़्यादा ही लीजिए और इसके लिए साफ़ सुथरे आंवले का इस्तेमाल कीजिए ताकि आंवले का मुरब्बा काफ़ी दिनों तक ख़राब ना हो। तो चलिए सारे आंवलों में मैंने छेद कर लिए हैं। अब हम इसको उबाल लेंगे। हमें इनको सॉफ्ट होने तक उबालना है। आंवलों को उबलने में आठ से दस मिनट लगेंगे और आठ से दस मिनट में ही आंवले एकदम सॉफ्ट हो जाएँगे। तो देखिए यहाँ पर हम चेक करके देख लेते हैं कि आंवले सॉफ्ट हो गए हैं कि नहीं। इन्हें बहुत ज़्यादा भी ना उबालें, नहीं तो आंवले की कलियाँ अलग हो जाएँगी। और इन्हें इतना उबालें कि आंवले की कलियाँ भी अलग ना हो और ये सॉफ्ट हो जाएँ। देखिए यहाँ पर चेक करके देख लेते हैं कि आंवले सॉफ्ट हो गए हैं कि नहीं। तो चलिए सारे आंवलों को एक चलनी में निकाल लेते हैं और पानी को अलग कर देते हैं और इन्हें ठंडा होने देते हैं। तो चलिए सारे पानी को अलग कर देते हैं और आंवलों को छलनी में कुछ देर के लिए रख देते हैं ताकि जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। अब हम सारे आंवलों को कढ़ाई में डाल देंगे और इसमें चीनी डालेंगे। चीनी हमें उतनी ही मात्रा में डालनी है जितनी कि हमने आंवले लिए हैं। आंवले और चीनी की मात्रा एकदम बराबर होनी चाहिए। अब हम चीनी डालने के बाद इसे पकाएंगे और जब तक पकाएंगे जब तक कि चीनी एकदम गाढ़ी ना हो जाए। इस प्रोसेस में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है। देखिए यहाँ पर मैंने आंवलों में चीनी ऐड कर दी है। अब हम इसे चलाएंगे जब तक कि चीनी मेल्ट ना हो जाए। इसे लगातार चलाएं जब तक कि हमारी जो चीनी है वो मेल्ट नहीं हो जाती, नहीं तो आंवले या चीनी नीचे चिपक सकते हैं और थोड़ा जल सकते हैं। इसलिए चीनी की मेल्ट होने तक इसे लगातार चलाते रहें। आप चाहें तो बाद में इसे लगातार बिल्कुल ना चलाएं। जैसे ही चीनी मेल्ट हो जाए इसे पकने दें और बीच-बीच में थोड़ी-थोड़ी देर चला, चलाते रहें। देखिए यहाँ पर चीनी मेल्ट हो चुकी है। इसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, इसलिए इसे चलाते रहें बीच-बीच में। और जब तक चाशनी गाढ़ी नहीं हो जाती हमें उतने समय तक इसे पकाना है। देखिए चाशनी गाढ़ा, गाढ़ी होना शुरू हो गई है। चाशनी को अच्छा ही गाढ़ा करना है जब तक कि ये हल्की गुलाबी रंग की ना हो जाए।
देखिए, चाशनी अच्छी गाढ़ी हो चुकी है। आंवले का कलर भी हल्का गुलाबी हो गया है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। आंवला साल भर ख़राब ना हो, इसके लिए आपको बीच में एक प्रोसेस और करनी होगी। पंद्रह से बीस दिन के बाद ये चाशनी पतली हो जाती है। हमने जितनी गाढ़ी चाशनी बनाई है उतनी गाढ़ी नहीं रहती है, पतली हो जाती है। देखिए, आंवले भी एकदम सॉफ्ट हो गए हैं। तो हम उस समय क्या करेंगे, पंद्रह से बीस दिन के बाद हमें चाशनी को एक बार और पकाना है और उसे गाढ़ा कर लेना है। इसके बाद ठंडा करने के बाद आंवले उसमें डालकर उसे रख देना है। इस तरह से आंवले का मुरब्बा बनाने से साल भर ख़राब नहीं होता है, इसलिए ध्यान रखें कि इसे बीच में एक बार और पका लें। चाशनी को हमें बीच में एक बार और पका लेना है और आंवले का मुरब्बा एकदम बढ़िया से तैयार है और साल भर बिल्कुल भी ख़राब नहीं हो। और इसके साथ ही आंवले का मुरब्बा तैयार है। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें, साथ ही में बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए। और ऐसे ही बहुत ही सिंपल रेसिपी के लिए मेरे चैनल पर मेरे साथ बने रहें। Thank you for watching me.